एलो गाईज वेलकाम टू माई चैनल रीतू की दुनिया हर हर महादेव तो गाईज आज हम बनाएंगे कढ़ी पगोडा एकदम सिंपल तरीके से बिना किसी जिनजट के तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तो इस सबसे पहले मैंने लिया है मठा यानि छाच ये मैंने डिल ल लेना है हमें इसका एक पतला सा घोल तयार कर लेना है तो देखे जैसे आपको दिख रही है गाठे तो इस तरीके से कोई भी गाठे ना बने तो इसे हमें एकदम अच्छे से इस तरीके से घोल को तयार कर लेना है तो चलिए इसमें मसाले डाल देते हैं 37 में डाल देंगे भल्दी, आदा चम्मज, साथ इसमें डाल देंगे, एक चम्मज से कम लालमेज पाउडर और एक चम्मज धनिया पाउडर, साथ इसमें नमख हम सवादा नुसाय डाल देंगे, और इसे अब अच्चे से मिला लेंगे, तो देखे, इस तरीके से हमें मिला लेना है, आप इसे हाथ से मिला सकते हैं, या आप इसे विसकर से मिला सकते हैं, तो देखे, इस तरीके से पतला एकदम घोल तयार कर लेंगे, चलिए इसे साइड रख देते हैं, तो ये मैंने दो प्याज ली हैं, जिसको मैंने थोड़ा ल आजान तरीके से कड़ी बनाने जा रही है तो गैस ओन कर lhen गैस परक्रक्रक्रक टॉए उसमें यूंदेगे तेल को ँच्छे से गरम कर लें मैं ये इसमें राए उसमें डाल देंगे आदच अ मेती दाना तो मेती ऑच्छे से भून लेंगे आपको मेरा ऐसे भी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक शेयर करना मिलकूल ना भूले तो देखें इस तरीके से हमें प्याज को भून लेना है उसाती जो हमने खोल तैयार किया था मठेगा उसे हम अब डाल देंगे इसे हमें चलाते रहना है जब तक इसमें उबालना आ जाए तो इसी तरीके से हमें इसे चलाते रहना है नहीं तो हमारी जो कड़ी है वो फट जाएगी और खाने में बिल्गुल भी टेस्ट नहीं आएगा तो इसे हमें जब तक उबालना है, इसी तरीके से चलाते रहना है तो देखें, इसमें थोड़ा-धोड़ा उबाला सुर्ण हो गया है तो चली हैं इसे उबलने देते हैं, तब तक हम पकोड़ी के लिए बेटर तयार कर लेते हैं तो यह हम एक कब बेशन लेंगे इसमें डाल देंगे हम आदा चमज नमक आदा चमज से कमी लेना है उसाथ इसमें एक चुटकी डाल देंगे लाल मेच पाउडर एक चुटकी इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसका हम पक प्राइट कर लेंगे तो चलिए गैस पर रखते हैं एक पैन और उसमें डाल देंगे तेल और तेल को कर लेंगे हम गरम अब उसमें एक एक करके हम पकोड़ी को छोड़ते जाएंगे उसे हम धीमी आज पर फ्राई कर लेंगे तो देखें इस तरीके से हमें एक एक करके सभी को छोड़ देना है तो आप इस तरीके से कड़ी बना सकते हैं एकदम सिम्पल तरीकी से और खाने में भी यह बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसे आप बिना किसी जंजट के बना के खा सकते हैं तो देखे अब इने हम एक तरब से हमारी जो पकोड़ी है अच्छे से फ्राई हो गए है तो दूसरी तरब से पलट देंगे तो हमारी जो पकोड़ी ये दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो गई है तो चलिए अब इसे एक छल्ली में निकाल लेते हैं अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे तो देखें अब हमारी जो कड़ी है वो भी अच्छे से पक गई है उसमें भी अच्छे से उबाला रहा है तो देखें अब इसमें हम पकोड़ी को डाल देंगे और इसे 5 मिनट के लिए दुबारा से पकने के लिए छोड़ देंग जो हमारी कड़िया उसका कितना अच्छा कलर आ गया है और अब कड़िये जो है हमारी अच्छे से बनके तयार हो गई है तो चलिए अब इसे गैस बन कर देते हैं और इसे गैस से नीचे उतार लेते हैं तो अब हमानी जो कड़ी है बनके तयार हो गई है चलिए से सर्व करते हैं तो ये चावल के साथ अब इसे हम सर्व करेंगे तो आप इस तरीके से कड़ी बना सकते हैं मिना किसी जंजट के आपको रेसिप अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को प्रेस कर लें जिसे के आपको डेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले बिल सके मिलते आप से नेक्स्ट टूडियो में तब तक के लिए हर हर महाँ